अस्सलाम वालेकुम Defence lovers, welcome to Defence Analysis PK. Viewers, आज एक नए एपिसोड के साथ आज हम बात करेंगे F-22 Raptor की एक्सटेंसिव अपग्रेड्स के ऊपर। इसके अलावा अमेरिका इसको कब रिटायर करने वाला है, अमेरिकन गवर्नमेंट और यूएस एयरफोर्स के अंदर बेसिकली वॉर किस किस्म की चल रही है और जो अपग्रेड्स की गई हैं F-22 Raptor के ऊपर, इन सब बातों के ऊपर वीडियो में आगे चल के डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो व्यूअर्स सबसे पहले बात कर लेते हैं F-22 Raptor के ऊपर अपग्रेड्स की। दो मेजर अपग्रेड्स जो है वो इस वक्त नज़र आ रही हैं F-22 Raptor की आउटर साइड के ऊपर। इनर साइड के ऊपर जो अपग्रेड्स की गई हैं डेफिनेटली वो तो वक्त के साथ ही पता लगेगा, लेकिन जो आउटर साइड के ऊपर अपग्रेड्स हैं वो दो ही हैं। एक कन्फॉर्मल फ्यूल टैंक्स के ऊपर है। F-22 Raptor को जो है वो एक स्टेल्थी किस्म के कन्फॉर्मल फ्यूल टैंक्स जो है वो बना के दिए गए हैं, क्योंकि जो स्टेल्थ है ना वो इसके लिए बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी के ऊपर है। और दूसरी चीज़ जो है वो I R S T pods जो है उसकी एडिशन है इसकी विंग के ऊपर। F-22 Raptor जब डिज़ाइन हो रहा था तब इसके पीछे डिज़ाइन फिलोसफी थी ना वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस थी। अमेरिकन एयरफोर्स चाहती थी कि हमारे पास एक ऐसा जहाज़ हो कि जो ना कभी किसी रडार के ऊपर दिख सके, ना उसको कोई दूसरा इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का एयरक्राफ्ट जो है वो डिटेक्ट कर सके। यही वजह है कि इसकी जो कम्युनिकेशन है दूसरे अपने बंच के साथ या दूसरे अपने एयरक्राफ्ट के साथ या दूसरे कमांड सेंटर्स के साथ वो बहुत ही ज़्यादा वीक है, क्योंकि एयरफोर्स ये कहती थी ये ना हो कि हम इसको स्टेल्थ तो बना लें लेकिन इसकी जो कम्युनिकेशन की फ्रिक्वेंसीज हैं उसको कोई मैच कर जाए और उसके हिसाब से जो है F-22 Raptor पकड़ा जाए। तो इस वजह से इसको बहुत ही कोई नेक्स्ट लेवल मशीन और आप कह सकते हैं कि एक एलियन मशीन डिजाइन की गई थी। खैर आ जाते हैं इन चेंजेस के ऊपर। तो यूएस एयरफोर्स ने जो है बेसिकली इसके अंदर इस वक्त दो चेंजेस की गई हैं जो कि आपको मैं बता चुका हूँ। एक जो है I R S T pod और दूसरा जो है conformal fuel tanks. American air force कहती है कि जिस तरीके से F-22 Raptor बड़ा और बेहतरीन जहाज़ है और उसके मनूवर्स काफ़ी अच्छे हैं और इसके अंदर जो है आप कह सकते हैं कि काफ़ी बेहतरीन बेहतरीन चीज़ें हैं, जिस तरह इसका स्टेल्थ बहुत अच्छा है, ये दूसरा जहाज़ों से बहुत मुख्तलिफ है। लेकिन एक जो इसके अंदर बहुत बुरी चीज़ है वो हमें नजर आ रही है वो इसकी रेंज है। F-22 Raptor बहुत ज़्यादा पावरफुल इंजन वाला जहाज़ है, एक एयर सुपीरियॉरिटी का फाइटर जेट है, लेकिन उसकी रेंज इतनी ही कम है। इस चीज़ को काउंटर करने के लिए अब जहाज़ के अंदर अंदर तो मॉडिफिकेशन नहीं की जा सकती, तो डेफिनेटली जो इसके कन्फॉर्मल फ्यूल टैंक है उनको लगाया जा सकता है। लेकिन अब आप ये कहेंगे कि कन्फॉर्मल फ्यूल टैंक्स तो पहले भी थे, लेकिन इस जहाज़ के लिए जो है वो स्टेल्थी कन्फॉर्मल फ्यूल टैंक्स जो है बेसिकली डिफरेंट तरीके से डिजाइन किए गए हैं। इसके बाद आ जाते हैं I R S T pod के ऊपर। जिस तरह F-35 के अंदर जो है वो इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सिस्टम जो है उसकी चिन के नीचे लगाया हुआ है, उस तरीके से इसके ऊपर क्यों नहीं लगाया जा सकता। तो डेफिनेटली अमेरिका जब भी इस जहाज़ को डिजाइन कर रहा था तो जिस तरह के मैंने आपको पहले बताया कि इसको एक एलियन मशीन जो है वो अमेरिकन एयरफोर्स ने अपनी तरफ से डिजाइन किया, तो उस चीज़ के ऊपर आप कह सकते हैं कि उन्होंने I R S T जो है उसको हटा दिया था। जिस तरह F-35 की चेन के नीचे लगा हुआ है, उन्होंने कहा कि ये ना हो कि इस छोटे से पार्ट की वजह से जो है वो इसका एक स्टेल्थ कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए। इसके लिए जो है उस टाइम I R S T जो है निकाल दिया गया था और उस टाइम अमेरिकन एयरफोर्स ये भी सोचती थी कि I R S T इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जिसकी वजह से ये निकाल दिया गया था। और अब जो है एडिशन के तौर पर जो है उसके लिए अलग से पॉड डिज़ाइन किया गया और पॉड भी स्टेल्थी पॉड डिज़ाइन किया गया ताकि जो है इसका स्टेल्थी जो रडार क्रॉस सेक्शन है उसके ऊपर कोई फर्क ना पड़े। ये तो होगी विजिबल चेंजेस। अब आ जाते हैं जी यूएस एयरफोर्स और जो कांग्रेस है उसके बीच में जो है वॉर किस किस्म की चल रही है जो कि retirement of F-22 Raptor के ऊपर है। देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, यूएस एयरफोर्स जो है वो ये कहती है कि हमें F-22 Raptor का जो फ्यूचर है वो ज़्यादा ब्राइट नजर नहीं आ रहा। देखिए आगे जो भी दौर है ना वो लॉयल विंगमैन हैं, या दूसरी आप कह सकते हैं कि जितनी भी वॉरफेयर है वो अब चेंज होकर नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर के अंदर चेंज हो चुकी है, ये आप मुझसे बेहतर जानते हैं। लेकिन जो वॉरफेयर है उसके अंदर आपकी ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है कि आपकी कम्युनिकेशन कितनी स्ट्रांग है। बेशक आपकी कम्युनिकेशन बहुत सेफ है, लेकिन कितनी स्ट्रांग है दूसरे अलायंस के अंदर, और आप F-22 Raptor को जो है कितना अपने नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर के अंदर इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। देखिए, कोई भी जहाज़ जो है अगर उसका एक जोड़ ही नहीं बनेगा, उसकी अगर आप कह सकते हैं कि कम्युनिकेशन ही अच्छी नहीं होंगी, तो वह कैसे सर्वाइव करेगा एक वॉरफेयर के अंदर। मैं मिसाल के तौर पर आपको एक बात बताता हूँ, कोई भी जहाज़ है उसने आगे जाना है, कोई भी एक सक्सेसफुल मिशन करना है, तो उसने एवाक्स के साथ भी लिंक होना है, उसने कमांड सेंटर के साथ भी लिंक होना है, अगर कोई नेवल मिशन है उसने एसेट के नेवल एसेट के साथ भी लिंक होना है। तो इस कम्युनिकेशन के लिए जो कम्युनिकेशन का सिस्टम होता है ना, बेसिकली जो जिसको आप लिंक्स कहते हैं, ये बेसिकली वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होना चाहिए। और F-22 Raptor का जिस तरह का मैं पहले आपको बता चुका हूँ, जो लिंक है वो बहुत ज़्यादा वीक है। इस वजह से नहीं कि वो सेफ नहीं है, इस वजह से क्योंकि उसको बनाया ही बिल्कुल एलियन मशीन था स्टार्ट से ही, उसको इस तरीके से डिजाइन किया गया था कि उसको कोई पकड़ ना सके और उसकी फ्रीक्वेंसीज को कोई मैच ना कर सके। और यही चीज़ जो है वो अब अमेरिकन एयरफोर्स के अपने ही गले पड़ रही है। फ्यूचर की जो वॉरफेयर है उसके अंदर F-22 Raptor जो है उसको एडजस्ट करना अब यूएस एयरफोर्स के लिए अपने लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया, क्योंकि फ्यूचर में आएंगे, जिस तरह के मैंने आपको बताया स्काई बार्क प्रोग्राम है यूएस एयरफोर्स का, उसके जब लॉयल विंगमैन जो आएंगे वो बेसिकली अपने फाइटर के साथ इसी कम्युनिकेशन के जरिए से लिंक होंगे और इसी तरीके से वो आगे लेके चलेंगे। जबकि F-22 Raptor के अंदर तो मसला ही कम्युनिकेशन का है, ठीक है, वो एक बहुत बेहतरीन एयर सुपीरियॉरिटी फाइटर है, लेकिन मसला तो वही कम्युनिकेशन का आ गया ना। तो इसी वजह से जो है यूएस एयरफोर्स वो ये चाहती है कि हम F-22 Raptor को जो है रिटायर कर देंगे और अब जो है हमारा हमने इसको फ्यूचर प्लान में नहीं एडजस्ट करना, हमें नेक्स्ट जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट चाहिए, next generation air dominance fighter. और बेसिकली अमेरिकन एयरफोर्स कहती है कि हमें अब फ्यूचर वॉरफेयर के अंदर एक NGAD next generation air dominance fighter चाहिए, इसके अलावा जो है F-15 चाहिए, F-16 या F-16 से कुछ बेहतर फाइटर जेट चाहिए, A-10 Thunderbolt जो है वो हमें नजर आ रहा है अपनी फ्यूचर के अंदर, और एक और फाइटर जो है वो F-35 है, स्टेल्थ फाइटर के लिए हमें ये चाहिए। इसके अलावा F-22 Raptor जो है वो ठीक है, जब तक हमारे पास एक NGAD नहीं आता तब तक तो ठीक है, लेकिन उसके बाद जो है F-22 Raptor जो है वो हमें नहीं चाहिए क्योंकि इसकी कम्युनिकेशन ही बहुत ज़्यादा पुअर है। तो ये जो है बेसिकली अब यूएस एयरफोर्स कहती है कि हमने जो अपने 33 जहाज़ हैं, बेसिकली 180 के आसपास जो जहाज़ हैं वो इस वक्त यूएस एयरफोर्स के पास ऑपरेशनल है F-22 Raptor के, जिसमें से 33 जहाज़ ऐसे हैं कि वो उन्होंने सिर्फ ट्रेनिंग पर्पसेस के लिए रखे हुए हैं। कोई भी नया फाइटर पायलट जब आता है तो उन 33 जहाज़ों के ऊपर जो है वो ट्रेनिंग करके आता है और बेसिकली वो फिर वो F-22 Raptor को चलाता है और उसको ऑपरेट करता है। तो अमेरिकन एयरफोर्स कहती है कि हम ये 33 जहाज़ जो है उनको रिटायर कर देते हैं और उसकी जो रकम होगी जो इनको मेंटेन करने की, क्योंकि आपको पता है एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर को मेंटेन करने की भी काफ़ी रकम है, उसको अगर आपने एयर वर्दी रखना है तो उसके लिए आपको एयर कंडीशन हैंगर चाहिए। आपको पता है कि ये एक एयरक्राफ्ट जो है ये बहुत सारी मिलियन ऑफ मूविंग पार्ट्स से जो है मिलकर एक बना होता है, तो उसको मेंटेन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल बात है और एक फिफ्थ जनरेशन जेट के लिए तो और भी ज़्यादा मुश्किल है। तो उससे जो रकम बचेगी वो हम अपने एनगेड प्रोग्राम के अंदर लगाएंगे और स्काई बार्क प्रोग्राम के अंदर लगाएंगे, और हम ये 33 एयरक्राफ्ट जो है जो हम ट्रेनिंग पर्पसेस के लिए यूज़ कर रहे हैं उसको हम रिटायर कर देंगे, जबकि कांग्रेस इसको अप्रूव नहीं कर रही। कांग्रेस कहती है, देखिए इस चीज़ से एक बात तो अंदाज़ा लग जाता है कि जो अमेरिकन गवर्नमेंट में जो उनके जो पॉलिटिशियंस बैठे हैं ना, उनको अपने डिफेंस का बहुत ज़्यादा ख्याल है, वो हर एक चीज़ को बेहतर तरीके से समझते हैं। जब पहले इस तरह यूएस एयरफोर्स ने बात की थी कि जी हम अपने F-22 Raptor को रिटायर करते हैं, तो उन्होंने पहले भी ऑब्जेक्शन डाल दिया था और अब भी वो ये कहते हैं कि जब तक हमारे पास एनगैड नहीं आता तो F-22 Raptor को आप रिटायर करने का सोच भी नहीं सकते। फिर उन्होंने कहा कि जी हमने तो जी ये फाइटर एयरक्राफ्ट के ट्रेनिंग पर्पसेस के लिए रखे हुए हैं, ये तो हमारे किसी काम के नहीं है, ये बहुत ज़्यादा आप कहते हैं कि डाउनग्रेडेड मॉडल है, ये अप मॉडल के जो F-22 Raptors हैं उनके साथ मैच नहीं करते। फिर उसके बाद जो है उन्होंने कहा कि हमें इसके लिए भी अगर आपने ये तैंतीस जहाज़ मॉडर्नाइज करने हैं, क्योंकि हमने नेक्स्ट पायलट तो इसके ऊपर ट्रेन करने नहीं है, क्योंकि फ्यूचर में इसने एडजस्ट होना नहीं है F-22 Raptor ने, तो इन तैंतीस जहाज़ों का हम क्या करें। कांग्रेस ने फिर अमेरिकन एयरफोर्स को एक बात की कि आप हमें कैलकुलेशन निकाल के दें कि आपने अगर इन F-22 Raptors को अपग्रेड करना है तो इसके लिए आपको कितनी रकम चाहिए, क्योंकि एक नॉर्मल F-22 Raptor जो एयरवर्दी और फाइटेबल F-22 Raptors हैं उसके अंदर और जो आपने ट्रेनिंग पर्पसेस के लिए रखे हुए हैं उसके अंदर आप कहते हैं कि बहुत ज़्यादा फ्लॉ है, तो इस फ्लॉ को फिल करने के लिए आपको कितनी रकम चाहिए ताकि ये उस स्टैंडर्ड के ऊपर अपग्रेड कर दिए जाएँ। अमेरिकन एयरफोर्स ने जो है उन्होंने बताया कि हमें 1.7 बिलियन डॉलर्स चाहिए ताकि हम इस तैंतीस जहाज़ों को अपने फाइटर F-22 Raptor के स्टैंडर्ड के ऊपर ले जाएं। फिर कांग्रेस ने कहा ठीक है हम आपको जो है ये 1.7 बिलियन डॉलर तैंतीस जहाज़ों के इवज़ दे देंगे, लेकिन हम F-22 Raptor जहाज़ों को इस वक्त रिटायर करने का नहीं सोच सकते। तो ये बेसिकली एक tug of war जो है कांग्रेस और यूएस की एयरफोर्स के दरमियान जो है चल रही है। और रिटायरमेंट का जो है वो ठीक है, रिटायर तो होंगे, लेकिन जब एनगैड आएगा वो एक स्टेबल जहाज़ बनेगा तभी F-22 Raptor जो है वो रिटायर हो सकते हैं। फिर तीसरी जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके बारे में मैं जिक्र करना बेसिकली भूल गया था, वो एम टू सिक्सटी मिसाइल की इंटीग्रेशन है F-22 Raptor के साथ। F-22 Raptor के साथ बेसिकली लॉकहीड मार्टिन जो है वो एम टू सिक्सटी मिसाइल जो है उसको अपग्रेड करना चाहती है। बेसिकली अमेरिकन गवर्नमेंट ये चाहती है कि जितने भी उसके एडवर्सरीज है, जिस तरह चाइना एडवर्सरी है, रशिया एडवर्सरी है, उनके जो फाइटर एयरक्राफ्ट्स हैं ना उनकी जो मिसाइल्स की रेंज है वो अमेरिकन मिसाइल्स की रेंज से कम ही रहे। जब से पी एल फिफ्टीन जो है वो चाइना ने डेवलप की है तो अमेरिका चाहता है कि हम एक नई जनरेशन की मिसाइल डेवलप करें जिसका नाम उन्होंने एम टू सिक्सटी रखा हुआ है। कम से कम Chinese missile P L fifteen की रेंज से उसकी रेंज ज़्यादा होनी चाहिए। तो वो बेसिकली वो कह रहे हैं कि जब तक हमारे पास F-22 Raptor available है हमारी सर्विस के अंदर है तो F-22 Raptor के पास इतने ज़्यादा एजेस होने चाहिए। डेफिनेटली उसके पास अभी भी एज है, एक स्टेल्थ का बहुत बड़ा एज है, लेकिन उसकी डाउन साइड ये है कि वो कनेक्शन में उतना ही उसकी आप कह सकते हैं कि कम्युनिकेशन स्किल्स इतनी ही वीक हैं कि वो उसको ओवरकम कर देती हैं। तो ये बेसिकली अमेरिकन एयरफोर्स चाहती है कि F-22 Raptor के अंदर हम ऐसी मिसाइल लगाएं जिसकी रेंज जो है वो कम से कम पी एल फिफ्टीन से ज़्यादा हो या एडवर्सरी की जितनी भी मिसाइल्स हैं उनसे ज़्यादा हो। तो बस ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको आज की इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो का प्रोडक्शन रेट स्लो है, एक्चुअली मेरे पेपर्स हो रहे हैं जिसकी वजह से मैं रेगुलर वीडियो बना नहीं पा रहा, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक खत्म हो जाएंगे, उससे बाद मैं कोशिश करूँगा कि रेगुलर आपको एक वीडियो बना के दिया करूँ। वीडियो आखिर तक देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।